दोस्तों, जब परीक्षाएँ नज़दीक होती हैं तो ऐसे में आपको ज़रूरत होती है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, और हमने इसी के लिए अपना नया चैनल स्टार्ट किया है Exam Watch नाम से, जिसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में पिन करके दिया गया है। GS Online के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। हम लोग दृष्टि क्विक बुक का सामान्य विज्ञान वाली जो बुक है उसको समराइज़ कर रहे थे। तो इसमें जो ऊष्मा एवं ऊष्मागतिकी का लेक्चर था वो कंप्लीट हो गया था, उसको हम लोगों ने समराइज़ कर लिया था। आज उसके जो प्रैक्टिस सेट हैं, एक क्वेश्चन है थर्टी एट क्वेश्चन का, उसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। इसके बाद जो अगला वीडियो आएगा वो तरंगों पर आएगा। जो आपको पिछले वीडियोस चाहिए, इतिहास का, इतिहास की पूरी बुक कंप्लीट हो चुकी है, उसको आप प्लेलिस्ट विजिट करें। तीन पार्ट में है, एंशियंट, मिडुअल और मॉडर्न। साथ में ज्योग्राफी का, इंडियन ज्योग्राफी का अलग प्लेलिस्ट है, लगभग आधा हो चुका है, आधे से ज़्यादा। और वर्ल्ड ज्योग्राफी भी इसमें कंटिन्यू हो रहा है और इसमें फिजिक्स का भी आगे चल रहा है। तो आप इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं। <clears throat> हाँ, अगर आपका जो Important टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं तो जो मेरा Exam Watch चैनल है उसको भी आप विज़िट कर सकते हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किससे आग को सबसे जल्दी बुझाया जा सकता है? विकल्प है शीतल जल, उबलता जल, गर्म जल, बर्फ। सही आंसर होगा उबलता जल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें ऊष्मा की हानि मुख्य रूप से संवहन के कारण नहीं होती है? विकल्प हैं आपके उबलता जल, भूमि और समुद्री मंद पवन, वात्या भट्टी के चारों ओर वायु का परिसंचरण, बल्ब के तंतु में धारा प्रवाह होने के कारण बल्ब के कांच की सतह का गर्म होना। तो जो इसका डी विकल्प है, बल्ब के तंतु में धारा प्रवाह होने के कारण बल्ब के कांच की सतह का गर्म होना, इसका सही उत्तर होगा। तीसरा क्वेश्चन है, ऊष्मा हानि बराबर ऊष्मा वृद्धि का संबंध निम्नलिखित में से किससे निरूपित होता है? तापीय संतुलन का सिद्धांत, रंगों का सिद्धांत, कैलोरीमिति का सिद्धांत, वाष्पन का सिद्धांत। सही आंसर होगा कैलोरीमिति का सिद्धांत। नेक्स्ट है, केल्विन तापमान और सेल्सियस तापमान के बीच सही संबंध निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अगर आप फार्मूले को लेकर देखें तो जो minus two seven three, two hundred seventy three point one five degree Celsius होता है वो आपके जीरो केल्विन के बराबर आता है। तो इसलिए आपका जो डी वाला फार्मूला होगा इसमें D is equal to T plus two seventy three point one five, तो आपका यहाँ पर सही आंसर डी हो जाएगा। फोर्टी डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होता है? तो इसको अगर आप फार्मूले से कर निकालेंगे तो मैं यहाँ निकाल नहीं रहा, लेकिन फार्मूला लिख दूंगा। सी माइनस जीरो डिग्री उसका होता है फ्रीजिंग पॉइंट, और जो उसका बॉइलिंग पॉइंट है उसको नीचे लिखते हैं। फार्मूला मैंने आपको पढ़ाया था, मार्कर थोड़ा अच्छा नहीं चल रहा, हंड्रेड लिखा हुआ है ये। और इसको बराबर होता है, अगर फ़ारेनहाइट से निकालना है तो फ़ारेनहाइट का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो लिख लेंगे थर्टी टू, और इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है उसको लिख लेंगे वन एट्टी। अगर इसमें आप फोर्टी डिग्री सेल्सियस का पूछा हुआ है तो सी की जगह आप क्या रख देंगे, फोर्टी रख देंगे, और इसे कैलकुलेट करेंगे तब आपको मिलेगा वन हंड्रेड फोर डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसको आप कैलकुलेट करके भी निकाल सकते हैं, तो आपका सही आंसर हो जाएगा ए, एक सौ चार डिग्री फ़ारेनहाइट।
नेक्स्ट है, संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। विकल्प ठोस एवं द्रव में, ठोस एवं निर्वात में, गैस एवं द्रव में, निर्वात एवं गैस में। तो इसका सही विकल्प होगा गैस एवं द्रव में संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है, क्योंकि ठोस में जो कण है वो गति नहीं करते हैं और गैस और द्रव में जो उसके कण होते हैं मॉलिक्यूल वो गति कर सकते हैं। तो ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन में कैसे होता है, तरंगों के जरिए ऊपर उठता है ना। तो ये जो है आपका संवहन किसमें होगा, गैस और द्रव में, सी विकल्प सही होगा। और फिर से यहाँ एक फार्मूले का ही क्वेश्चन है, माना कि औसत तापमान सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट में इतना हो तो सी एफ का संबंध जो है वो क्या होगा। सी एफ का संबंध है is equal to nine upon five C plus thirty two हो तो फ़ारेनहाइट तथा सी बार का संबंध क्या होगा। तो समय बार लगा के पूछा गया है इसका संबंध क्या होगा। तो इसमें भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> अगर आप निकालेंगे C minus hundred upon C minus zero upon hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, जो मैंने अभी लगा के दिखाया था, तो उसी से आपको ये मिल जाएगा। जो इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें जो आपका पहला विकल्प है वो आपका सही हो जाएगा। ठीक है, डी क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कथन, हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। दूसरा है, हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। तो इसमें आपके चार विकल्प हैं। इसमें मैं बता देता हूं आपको कि जो दोनों हैं वो सही हैं। हल्के रंगीन कपड़ों का उपयोग गर्मी में किया जाता है क्योंकि वो कम अवशोषित करते हैं, तो सही स्पष्टीकरण भी है, तो ये विकल्प सही हो जाएगा। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं। नीचे एक कथन और कारण यहाँ भी दिया गया है, तो कथन देख लेते हैं। ऊंचाई वाले स्थानों में भोजन पकाने के लिए उसमें नमक मिलाया जाता है और उसका कारण बताया गया है कि ऊंचाई वाले स्थानों में तापमान कम होता है। तो देखिए एक बात यहाँ समझिए कि जो ऊंचाई वाले स्थान होते हैं भोजन पकाने के लिए में देरी होती है, तो क्या होगा कि अगर इसमें अशुद्धि मिला दी जाए तो क्वथनांक बढ़ जाएगा। अशुद्धि का मतलब नमक, अगर क्वथनांक अशुद्धि मिलेगी तो क्वथनांक क्या होगा, बॉइलिंग पॉइंट जो है वो बढ़ जाएगा। तो इसका मतलब सही है कि बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, ठीक है, तो ये अशुद्धि की वजह से होगा। ऊंचाई वाले तापमान स्थानों में तापमान कम हो जाता है तो कम ज़्यादा करने के लिए अशुद्धि नहीं मिलाई जाती है। हालांकि ये सही है कि तापमान कम होता है, लेकिन उसका स्पष्टीकरण नहीं है ये, तो इसका बी विकल्प जो है सही हो जाएगा। जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वो कुरकुरे हो जाते हैं, बताइए क्यों। तो इसका सीधा सा उत्तर है, मैं सीधा आपको आंसर बता रहा, फ्रिज के अंदर की आर्द्रता कम होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है। नेक्स्ट है, तापगतिकी का प्रथम नियम सामान्यतः किससे संबंध का मामला है। तो ये मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है दूसरे लेक्चर में, आप उसको देखिएगा। इसमें होगा ऊर्जा के संरक्षण नियम के तहत। जब पानी को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से दस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तब इसका आयतन क्या होता है। तो मैंने आपको बताया था कि जो इसका आयतन होता है वो जीरो से चार डिग्री तक क्या होगा, पहले आयतन घटेगा, उसके बाद क्या होगा, फिर बढ़ेगा। हम्म? तो चार वाला जो है वो मार्क, तो इसको आप बुक में पढ़िएगा तो आपको इसका आंसर प्रॉपर मिल जाएगा। दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा निर्भर करती है, तो उनके अपने अपने तापमान पर करती है। उबलते जल द्वारा जलने पर जलने की तुलना में भाप से जलना अधिक कष्टदायक गंभीर होता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि उसकी स्पेसिफिक जो उसका लेटेंट हीट है भाप का, वो ज़्यादा होता है, भाप में गुप्त ताप अधिक होता है। निम्न में से किसमें संवहन होता है? तो संवहन किसमें होता है बताइए, अभी हमने इसको डिस्कस किया था, वही क्वेश्चन रिपीटेड है यहाँ पे, तो द्रवों और गैसों में। अगला क्वेश्चन है, कोई पिंड ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषण करता है जब वह हो, तो कब अवशोषण करेगा? कोई ब्लैक बॉडी होगी ना, काला होगा, खुरदुरा होगा, तो वो ज़्यादा अवशोषण करेगा। देखिए काला के साथ मसृण भी लगा हुआ है, काला खुरदुरा अगर होगा तो ज़्यादा अवशोषण करेगा। अपेक्षिक आर्द्रता को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो अपेक्षिक आर्द्रता को प्रतिशत में, कितने परसेंटेज जो ह्यूमिडिटी है, तो अगर हंड्रेड परसेंट हो जाती है तो माना जाता है कि बारिश होगी। भीषण सर्दी के में ठंडे देशों में पानी की पाइपें फट जाती हैं, क्या कारण हो सकता है? इतना तो आपने पढ़ा ही होगा अभी जो पढ़ाया था, क्योंकि ज़मीन जमने पर जो है पानी का आयतन क्या होगा, बढ़ेगा, बर्फ़ का आयतन अधिक होता है ना, तो आयतन ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा, वो फट जाएगी पाइप ना। तो इसमें कारण क्या होगा, एटीन का जो आंसर है, क्योंकि जमने पर पानी फैलता है, तो आयतन यहाँ पर सीधे नहीं लिखा गया है, घुमा के लिख दिया गया है, कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह तापमान जिसका पाठ्यांक फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर वही होता है, किस तापमान पे होता है? तो इसको भी आप अगर वही कैलकुलेट करेंगे, C minus zero upon hundred, C की जगह माइनस फोर्टी रख देंगे, is equal to F minus thirty two upon one eighty. तो वो फार्मूला बुक में डिस्कस किया हुआ है ना, मैंने आपको बताया भी है कैसे आप उसको चेंज कर सकते हो, तो आप वहाँ से आप इसको कैलकुलेट करना एक बार निकाल लीजिए। नहीं आता है तो कमेंट करिएगा, मैं आपको उसको अलग से वीडियो बना के बता दूंगा कि फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में, सेल्सियस से जो केल्विन है उसमें टेम्परेचर कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो इसको लेके एक अलग वीडियो ही बना दूंगा अगर आप कमेंट करेंगे तो, ठीक है। अभी यहाँ पे हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे बहुत ज़्यादा, तो उसका सही आंसर होगा कैलकुलेट करने के बाद मैं बता दे रहा हूँ, वो होगा minus forty degree. Next question है ट्वेंटी क्वेश्चन, निम्नतम तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? तो जो अल्कोहल थर्मामीटर होता है, चूँकि अल्कोहल का गलनांक हिमांक जो होता है, एक ही बिंदु होता है, वो minus one hundred fourteen degree Celsius होता है ना, minus one hundred forty, minus लगाना मत भूलिएगा, डिग्री सेल्सियस। तो चूँकि इसका गलनांक हिमांक इतना होता है तो इसीलिए इसको जो है निम्नतम तापमान के लिए अल्कोहल थर्मामीटर का यूज़ किया जाता है। थर्म किसकी यूनिट है? तो थर्म जो है ऊष्मा का मात्र यूनिट है। <clears throat> किसका है? ऊष्मा का, बी विकल्प। नेक्स्ट है परम शून्य ताप क्या है? तो परम शून्य ताप आपका वही है माइनस दो सौ तिहत्तर, सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान इतना आपको माना जाता है कि आदर्श ये पाया नहीं जा सकता व्यवहारिक में, लेकिन ऐसा सैद्धांतिक रूप से माना जाता है कि इतना टेम्परेचर माइनस में हो सकता है।
थर्मोस्टेट वह यंत्र है जो क्या करता है? थर्मोस्टेट ऊष्मा नापता है, तापक्रम मापता है, किसी निकाय का तापमान स्वनियंत्रित करता है। तो थर्मोस्टेट जो होता है ना, वो तापक्रम स्वनियंत्रित करता है किसी सिस्टम का। तो इसमें सी विकल्प जो है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ कथन कारण दिया गया है। कथन क्या है पहले वो देख लेते हैं। तांबे के एक टुकड़े को तथा कांच के एक टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया जाता है। तो बताइए पहले कौन सा गर्म हो जाएगा। उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। क्यों? तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है। अच्छा, तो इसमें क्या कहता है कि देखिए बात तो सही है कि तांबे का घनत्व जो होता है वो कांच के घनत्व से अधिक है। तो चलो स्टेटमेंट तो सही है, कारण सही है कि नहीं वो देख लेते हैं। तो जल्दी इसने बताया कि ये स्पर्श करने के बाद तांबे का टुकड़ा जो है वो कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लग रहा है। तो उसका कारण यह है कि तांबा जो है सुचालक है और वो जो है उसकी अपेक्षा कुचालक है कांच, है ना। तो सुचालक और कुचालक का यहाँ पर स्पष्टीकरण होता तो ज़्यादा सही होता। तो दोनों सही है लेकिन स्पष्टीकरण जो है सही नहीं है, तो बी इसका विकल्प सही हो जाएगा। डेजर्ट कूलर द्वारा शीतलन किस पर आधारित है? तो इसमें आपके चार विकल्प हैं, चार में से जो वाष्पन शीतलन है वो आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत अधिक दबाव डालता है परंतु हम इसका अनुभव नहीं करते हैं। क्यों? क्यों इतना अनुभव नहीं होता है? क्योंकि जो हमारा ब्लड होता है, हमारा रक्त वायुमंडल के दबाव से बीपी होता है वो कुछ अधिक दबाव डालता है, तभी तो ब्लड वगैरह निकलने लगता है ना जब ऊंचाई पे जाते हैं आप तब। तो ये विकल्प इसका सही हो जाएगा क्योंकि वहाँ वायुदाब कम होगा और आपका चूँकि रक्त जो रक्तचाप है वो वायुदाब से अधिक हो जाएगा, अधिक रहता है तो वो निकलने लगता है। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी एथ, बादल आच्छादित रातें स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती हैं। जब बादल बदली होती है तो वो थोड़ा उसमें ठंडी कम लगती है। कारण क्या होता है? क्योंकि जब टेरेस्ट्रियल रेडिएशन होता है आने के बाद जब वापस आने लगता है तो बादल उसको जो है रोक लेते हैं, तो उससे फिर क्या होता है कि वो गर्मी प्रदान करते हैं। तो इसमें आपका जो पहला विकल्प है बादल पृथ्वी तथा हवा में ऊष्मा का विकिरण रोकते हैं, आपका सही विकल्प हो जाएगा। कमरे को ठंडा किया जा सकता है, बताइए कैसे? पानी के बहने से, संपीड़ित गैस को छोड़ने से, रसोई गैस से, ठोस के पिघलाने से। अरे भाई कंप्रेस्ड गैस है उसको आप बहुत तेज़ी से खोलेंगे तो क्या होगा, बहुत तेज़ी से फैलेगी। अब उसको फैलने के लिए क्या होगा, आपस में जो वहाँ की हीट होगी, एनर्जी होगी, वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगी ना, उसको काम करने के लिए एनर्जी चाहिए तो वो ले लेगा। तो क्या होगा, संपीड़ित कंप्रेस्ड गैस अगर छोड़ेंगे तो कमरे को ठंडा किया जा सकता है। बाकी भी और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन ये वाला तरीका यहाँ पे सही है। <clears throat> निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि गलत आपको बताना है तो स्टेटमेंट पढ़ने पड़ेंगे। पहला एयर कंडीशनर था एयर कूलर दोनों तापक्रम नियंत्रित करते हैं। हाँ भाई, एसी भी करता है, कूलर भी करता है, टेम्परेचर मेंटेन करता है, तो ये तो आंसर नहीं होगा हमारा।
इसके बाद क्या है, एयर कंडीशनर था, एयर कूलर दोनों आर्द्रता नियंत्रित करते हैं। तो ये बताइए कि आपका एसी तो जो है ह्यूमिडिटी कंट्रोल कर लेता है, क्या कूलर भी कंट्रोल करता है क्या? ऐसा होता है तो जुलाई अगस्त में कूलर बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन जब ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है तो कूलर आप बंद कर देते हैं, कहते हैं नहीं पानी बंद करो पंखा केवल चलाओ। तो ये वाला आप यहाँ गलत हो जाएगा ना, तो आपका बी विकल्प जो है आपका उत्तर मिल गया, कौन सा कथन सही नहीं है। तीसरा चौथा भी देख ही लेते हैं। एसी आर्द्रता नियंत्रित करता है, एयर कूलर आर्द्रता नियंत्रित नहीं करता, तो देखिए ये वाला स्टेटमेंट सही हो गया ना। <clears throat> ठीक है, तो सही है, ये तो सी वाला सही है, हमें तो गलत पता करना था, वो बी है। दोनों वायु की गति नियंत्रित करते हैं, तो ये भी सही है। <clears throat> जलयुक्त गिलास में तैरता हुआ बर्फ़ का टुकड़ा जब पिघलता है तो, तो ये क्वेश्चन अक्सर कर पूछा जाता है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइए, <clears throat> वो उतना ही रहेगा। जब टेम्परेचर की बात की जाएगी कब घटेगा बढ़ेगा, तो वो बात याद रखिएगा कि जीरो डिग्री पर उसका आयतन बढ़ जाएगा, चार डिग्री पर सबसे न्यूनतम होगा, उसके बाद फिर उसका आयतन कम होगा। तो इस तरीके से आप देखें तो उसमें जो है वो जो उसका स्तर है वो वही रहेगा, वो बदलेगा नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, शीत कोष्ठ में भंडारित फल अधिक समय तक चलते हैं। शीत कोष्ठ का मतलब वही फ्रिज, रेफ्रिजरेटर, तो उसमें फल रख देते हैं तो अधिक समय तक क्यों चलते हैं, कारण क्या होता है? तो क्योंकि उनके श्वसन की दर घटा दी जाती है, इसीलिए वो अधिक समय तक चलते हैं। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता, तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो वाटर वेपर भाई बहुत तेज़ी से बनेगा ना, बढ़ती है ना। उनमें से कौन सा एक कथन सही नहीं है, गलत बताइए तो चारों पढ़िए फिर। तापमान के बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग बढ़ता है, हाँ बढ़ता है। <clears throat> वायु में ध्वनि वेग दाब पर निर्भर नहीं करता है, हाँ ये भी सही है। आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि वेग कम हो जाता है, नहीं, जब कोहरा होता है थोड़ा भी आप चिल्लाएंगे ना तो दूर तक आवाज़ जाती है, तो इसलिए ये आपका आंसर, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। कभी ट्राई करके देखिएगा, इसमें कोहरा पड़ रहा है। आयाम तथा आवृत्ति के परिवर्तन से वायु में ध्वनि वेग प्रभावित नहीं होता है, ये भी सही है। तो आपके तीसरा जो है ये आपका सही उत्तर हो गया, यानी कि आपका सी विकल्प जो है आंसर हो जाएगा। कथन पूछा है कौन सा सही नहीं है, सही और सही नहीं जरा ध्यान से देखा करिए, गलत हो जाता है कई बार कहता हूँ मैं। तो ये रहा हमारा एक छोटा सा प्रैक्टिस सेट, पढ़ने के बाद हल करना ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है, जो हम पढ़े रहते हैं उसका अप्लाइड नॉलेज हमें पता चल जाता है, रिवाइज भी हो जाता है। इसके बाद अगला टॉपिक आएगा तरंगें। तो ये हम लोगों ने पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से डिस्कस किया और आपके साथ शेयर भी किया, उसको समझाने की कोशिश करी पूरे साइंस को। इसके बाद अगला चैप्टर आएगा तरंगें, और एक एक करके हम लोग ऐसे चैप्टर करते जाएंगे, तरंग के बाद ध्वनि। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।